जय हिंद साथियों, आज हम लोग एक टॉपिक पे बात कर रहे हैं जिसका नाम है जेंडर, और इससे रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछते हैं। तो जेंडर एक ऐसा टॉपिक है कि जिससे क्वेश्चन जब पूछे जाते हैं तो बच्चों में बहुत ज़्यादा दुविधा रहती है इस प्रश्न को ही लेकर कि जेंडर और सेक्स इन दोनों की हिंदी यदि लिंग है तो फिर हम किसको एक तरीके से आंसर बताएं। तो फिलहाल हम कोशिश कर रहे हैं उस चीज़ को समझाने के लिए। जैसे देखिए सीटेट में एक बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जेंडर, जेंडर शब्द देगा, इसकी इंग्लिश आप देख लीजिएगा और हिंदी में इसको दे दे सकता है लैंगिकता। तो आप देखेंगे यह एक जैविक निर्धारक है, यह एक मनोवैज्ञानिक सत्ता है, यह एक सामाजिक संरचना है और एक आर्थिक अवधारणा है। तो जब भी जेंडर शब्द देगा आपको तो उस सवाल का जवाब होता है सामाजिक संरचना। और जब आपको लिंग भेद या विभेद की बात देगा तो ये सेक्स को रिप्रेजेंट करेगा और यह होगा जैविक सत्ता या जैविक संरचना आप कर सकते हैं, जैविक संरचना या जैविक सत्ता। तो मेरे ख्याल से आप ये बात समझ पा रहे हैं कि एक तरीके से जेंडर यानी लैंगिकता यह एक सामाजिक संरचना होगी और लिंग भेद विभेद यानी सेक्स की जो बात है इस शब्द के लिए सेक्स शब्द इस्तेमाल होगा। जैसे आप कोई भी फॉर्म भरते हैं तो उसमें सेक्स पूछता है, मेल फीमेल भरना, तो आप उस शब्द को देख लीजिएगा, सेक्स है। इंग्लिश वाले सेक्शन को जरूर एक बार झांक लीजिएगा तो आपको ये समझ में आ जाएगा। जैविक संरचना, सत्ता, दोनों में से कोई एक हो सकता है। अब ये सवाल है कि इसमें दोनों शब्द जब हिंदी में लिंग बन के आ रहे हैं और एक के लिए सेक्स इस्तेमाल हो रहा है और दूसरे के लिए जेंडर इस्तेमाल हो रहा है, तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? तो देखिए इस सवाल का जो जवाब है लिंग भेद या विभेद यानी सेक्स का, ये प्राकृतिक और जन्मजात होता है, अर्थात प्रकृति ने आपको पुरुष या महिला के रूप में जन्म दिया है। तो ये जैविक सत्ता, ये बायोलॉजिकल क्लॉक है, बायोलॉजिकल सिस्टम की वजह से आपके अंदर ये संरचना हुई है, तो इसको हम जैविक सत्ता ही बोलेंगे और इसके लिए सेक्स शब्द इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अगर हम जेंडर की बात करते हैं तो जेंडर में जो है ये लड़का यानी कोई, मान लीजिए कि जैविक सत्ता का मतलब आप समझें कि एक महिला का होना और एक पुरुष का होना, ये समाज का दर्शन है कि फलाने महिला है और चिलाने पुरुष हैं और इन दोनों में वरीयता फलाने को देना है या चिलाने को देना है। तो जो हमारी पितृसत्तात्मक सत्ता है यानी जो पितृसत्ता है भारत की, ये एक जो व्यवस्था बना के चली है रूढ़िवादिता वाला, तो रूढ़िवादिता में क्या होता है कि पितृसत्ता वो व्यवस्था बन जाती है जिसमें महिलाओं के अपेक्षा पुरुषों को ज़्यादा अधिकार प्राप्त होते हैं।
और ये जो स्ट्रक्चर डिजाइन होता है ये सोशल स्ट्रक्चर होता है, सोशल कंस्ट्रक्ट होता है, इसको समाज ने डिजाइन किया हुआ है। जबकि इस प्रकृति ने हमें क्या किया है, प्राकृतिक और जन्मजात रूप से केवल मेल और फीमेल बना के भेजा है। जो इक्वलिटी की भाव है यानी समानता का भाव है, अधिकार, इसमें से उसने किसी के साथ भी भेदभाव नहीं किया हुआ है। तो क्वेश्चन करते समय ये विशेष तौर पे आप ये इंग्लिश वाले सेगमेंट को देखेंगे। हाँ, देख सकते हैं कि जैसे नर या मादा के रूप में जन्म होगा, लेकिन औरत या मर्द को जो आप देखेंगे वो सामाजिक भूमिकाओं में आप देखते पाएंगे और पाएंगे कि ये जो स्ट्रक्चर है औरत और मर्द का, इसको समाज गढ़ता है। ये एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है, क्लास ग्यारह की आप पढ़ सकते हैं। गर्भधारण जैसे केवल महिला कर सकती है, ये एक बायोलॉजिकल क्लाक है, यानी एक जैविक सत्ता है, पुरुषों में इस तरीके की व्यवस्था हमारी प्रकृति ने नहीं किया है। लेकिन उस गर्भ धारण के बाद जब बच्चा जन्म ले लेता है, उसके बाद उस बच्ची के देखभाल केवल महिला नहीं कर सकती है, दोनों कर सकते हैं। समझ में आ रहा है ना? तो कहने का मतलब कि गर्भ धारण करना जैविक सत्ता है और उसकी सेवा दोनों की करना ये एक सामाजिक संरचना है। लेकिन अगर जैसे मान लीजिए इसमें हम अंतर करें तो एक बात यह स्पष्ट हो पाएगा कि आज जो हमारा समाज है वो महिलाओं को लेके, लड़कियों को लेके एक अलग तरीके का फ्रेम डिजाइन कर चुका है। उसमें जैसे अगर आप देखेंगे तो एक फ्रेमिंग यानी रूढ़िवादिता कर सकते हैं। पूर्वाग्रह का मतलब एक विचारधारा से एक ट्रेडिशन चला आ रहा है महिलाओं को लेके, और रूढ़िवादिता का मतलब एक उसी पूर्वाग्रह को लेके, उसी बात को लेके एक बहुत बड़ा तबका या समूह उसको मानते चला रहा है, अपना ट्रेडिशन बना चुका है। जैसे कि मान लीजिए कि किसी विचारधारा को लड़कियां जैसे घर में काम कर, करेंगी, बाहर का काम नहीं कर सकती हैं, लड़कियां रोती हैं, लड़के नहीं रोते हैं। ऐसा नहीं है कि लड़के रोते नहीं हैं, लड़कियां नहीं रोती हैं। इमोशन सबके अंदर है और फटती सबकी है, सब कोई रोता है, पेन होगा तो फटेगा ही आदमी, फड़फड़ाएगा ही। तो दरअसल इसको डिवाइड कर दिया गया कि अगर कोई लड़का रो रहा है तो उसको कहा जाएगा अरे तुम लड़की की तरह रो रहे हो, ये तो लड़कियों का गुण है। तो ये कार्य को यानी श्रम को भी बांट दिया गया है लड़के और लड़की में। तो ये है सामाजिक संरचना कि लड़कियां खाना बनाएंगी, कपड़ा धोएंगी, घर के सारे काम करेंगी, लड़के बाहर के काम, ऑफिस के काम करेंगे। ऐसे में जब उनको अधिकार मिलेगा नहीं तो क्या काम कर पाएंगी? तो वहाँ एक तरीके से लैंगिक रूढ़िवादिता भी बन जाती है, लैंगिक विचारधारा बन जाती है, जो सामाजिक कंस्ट्रक्ट है, एक सोशल लेवल पे इसको डिजाइन किया गया है और इसको हम और आप मिलके डिजाइन किए हुए हैं। मेरा मानना है कि जो ये पितृ व्यवस्था है ये बराबर के केस में आना चाहिए या तो खत्म होना चाहिए, क्योंकि अगर हम मर्द बनने का इतना ही शौक अगर रखते हैं तो औरतों का सम्मान करना बहुत ज़रूरी है, औरतों को अवसर देना, महिलाओं को अवसर देना अत्यंत जरूरी है, तभी वो हमसे कदम से कदम मिला के चल पाएंगी, जिससे एक आदर्श समाज का निर्माण हो पाएगा। अदरवाइज फिर से ये लैंगिक रूढ़िवादिता हमारे समाज में पनपती आएगी। और यहाँ से एक और इम्पोर्टेंट बात आती है कि ये जो लैंगिक असमानता आती है या जो समाज इसको डिजाइन करता है, ये आसमान से नहीं है, ये पहले शुरू होता है परिवार से। जैसे मैं अपना पर्सनल अगर पॉइंट ऑफ व्यू रखता हूँ तो मेरी दादी कहती थी, या अब तो बहुत कम है, अब तो मान लीजिए वो लगभग बहुत बुजुर्ग हो चुकी हैं, लेकिन वो कहती है रही है हमेशा से कि ये मेरा पोता मुझे शमशान घाट पर लेकर जाएगा और इसलिए इसको ज़्यादा तवज्जो दिया जाए, पोती को नहीं। ये मेरे घर से, अगर मैं ये चीज़ सीख लेता घर से ही तो मैं अपने घर की महिलाओं से वही भेदभाव करता, समाज में वही भेदभाव करता कि लड़के, मेरे पास कई क्लास के बच्चे भी आते हैं तो वे कहते हैं कि सर लड़कियों को आप मारते नहीं हैं या क्लास में भी, तो ये जो एक बायास इस तरीके से बन रहा है, पक्षपात का भावना एक लड़कों के अंदर जन्म ले रहा है, तो इसका मतलब ये है कि एक सामाजिक संरचना है और ये जेंडर, ये जेंडर है और जेंडर को लेकर रूढ़िवादिता बनी हुई है, जबकि ऐसा है कुछ नहीं। अगर अवसर मिले तो हर कोई फतेह कर सकता है, अवसर दो ही नहीं, हमारी जड़ों में तेजाब डाल दो और हमसे फल निकालने की कहो की कोशिश करें, कहाँ से हो पाएगा? ऐसी संभावना नहीं है। मेरा ख्याल है कि एक तरीके से आप जब भी जेंडर शब्द आएगा, सामाजिक संरचना जवाब मारिएगा, लिंग विभेद या विभेद, इसकी इंग्लिश शब्द देख लिए सेक्स आएगा, तो आपको जैविक संरचना या सत्ता जवाब देना होगा, जो प्राकृतिक और जन्मजात रूप से मेल और फीमेल बनाती है, न कि बांटती है। मेल फीमेल बांटती नहीं है, ये बांटने का काम इस समाज ने किया है, जबकि मेल फीमेल के रूप में जन्म लेना हमारी जैविक या प्रकृति का काम है और उस तरीके से ये डिजाइन हो चुका है। तो मेरा ख्याल है कि इस क्वेश्चन को आप समझ चुके हैं।